एटू जैडरी आना देखना ले सारे दर्सकाने सोनू दलाल गी रामराम जाट दरमसाला भीवानें फिलाल पहुंचे आ बाई और अंदोलन मा आपने देख्या होगा हर आदमीन हर तरीकत सा योग करेया है अगरी छोटा हापाला कि अब बात करांगे केसो गाम दनाना थे केसा अगनकस अध्या नाम बता के हैं केसा केसा उगाम दनाना तरवापगा नाम पवंदीप दाददगा अजीत बोड़ी अच्छा अजय ने बता आंदोलन में के के रहा हमारे घजानों को साथ संगर्स किया अच्छा जीत होगी किस चीजगा बार में अंदोलन चल रहा था काले कानून और कितने तीन थे वापस ले लिए सरकारने कितनी खुशी है बहुत ज़्यादा नारा लाव एक जैजवान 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 किसान मुझवरेक था जिंदाबाद इंकलाब देख्या गया और इतनी कम उमर में इतना ज़जवास आए दियू जब बड़ा होगा तो इस ना पता चलागा कि इस एतियासी का अंदोलन क्योंकि 1977 इसके बाद आज तक का सबसे बड़ा अंदोलन रहा है जो इब आंदोलन चाले रहा था उसमें इस भाई का भी इसा इतना है था और कुछ सोशल मीडिया के अपने साथी हैं जो लगातार कि मैं तो दोड़ाई मीने बाद आ गया था लेकिन लगातार बादुरुगड का नजदी गाम है मैंधी पुरगाम है जजर वेरी हैं ओड़त ये साथ हैं आज मोका मिले हाजी कट्ट होई सारे बाई जाट द बात से करांगे किस तरीका की जो दरातर लेवल पर इन नहों कहा कराने बाई एक सचाही दिखाने का काम करें तो बाई जी राम राम सार्यान है एक बार प्रिच्चे करवा हैं बाई जैपाल सिंग मुसाफिर न्यूज पर्दीव दलाल मेंधी पुरू बाई जैपारमर गा बार जिनने किसेन अपना भाई खोया किसेन अपना बेटा खोया किसेन अपना बाप खोया किसेन अपना दादा खोया यानि जीस घरता आदमी चलिया गया नुक्सान तो होया है लेकिन जब दरातर लेवल पर सारा आंदोलन की बात हो तो इन बाई यांता बात करांगे तो बाई लगातर आपने वी काम करे है लोक आगि रहा हर चीज एक रण बनाना क्योंकि जब आप खाता खोल योग एक रण बना लेगा तो आप सेंचुरी डेबल सेंचुरी ट्रिपल सेंचुरी भी मैर्स को लेकिन जब तक एक रण नहीं बनागा तो आध्ग नहीं बढ़ पाऊगा इन भाईयाने चैनल बनाए और वो का अगरा भाई सवार्थ मैं या दुनिया टिकी है और सवार्थ ही एक ऐसी चीजी जिने एक इनसान दूसरे इनसान दो जोड़ किया लेकिन सवार्थ ही यह नहीं था कि इनक किसे तो कुछ लेना था द्रातल लेवलब काम करके केक जूपडी की ट्राली की वीडियो बनाए गए नहीं बाई यह नमेनत करी है तो परदी बाई के कुछ आंदोलन का नहीं चोड़ लागया अंदोलन यह अंदोलन जन अंदोलन बन गया सुनु बाई और पहले दिन थामीन भाईया के साथ जुड़े थे हमने देख्या कि जो मीडिया था वो किस तरह से गलत परचार कर रहा है। माईक भी पकड़े और ही सान दोलन में कूदी के फिरा में। लोगों ने गोती मीडिया का बैसकार किया कि जो दिखा रहे थे गलत दिखा रहे थे। कोई गठना कुछ थी उसको बड़ा चड़ाए कुछ दिखा रहे कोई होई नहीं उसको भी वहीं लाके गठना हुई हो कहीं यह बोरे टीकरी बोडर हुई है। जो आसपास भी नहीं थी जैसे आप देखा थे एक इंसान जलके मर गया था उसको भी ऐसा बंडर मचा दिया गया कि यह तो यह वह आलाकि उनको सब को पता है कि वह किस तरह मिर्तु होई थी और किस तरह क्या हुआ था उसका। तो हमने वो सचाई दिखाई लोगों को कि लोगों ने विश्वास किया कि हाँ लोग यह मानों जब तक हमने यह अपील गी थी अंदोलन चले अपने टीवियों को उठा के गर में रख दो बंद करके अगर अंदोलन जीतना है तो क्योंकि वो अमेशा जूट पे आदारी च भाया जाए लोगों तक सचाई ना पहुंची एक जूट को यह सरकार बोलती है अगर आप से लोगों उसक warfare दिखाई WAY और एक सचाई दिखाई रिखाड़ी कि हालात चल रहे हैं अजी इस अधर डिपर पर क्या हो रहा है और REPORT सची ग्राउनสरे हों कै दिखाई लोगों तो मेरा ज्यादा नहीं चला लेकिन जितना चला मेरे को संतुष्टी है अगर एक आदमी ने आपकी वीडियो देखिए नहीं देखी तो और देखा हुएगा जिसका पसंदा होगी तो भाई सर्वात एक रन से हुई जैसे आपने दारन दिया था तो फिर सेंचरी भी लगी आ नहीं करेंगे हमें पता है क्योंकि कल भी नरेंदर तोमर जी का किर्शी मंत्रिया बयान सुन लिया होगा कि यह एक कदम हम पीछे अटे यह निमाने कि इनकी बहुत बड़ी जीते हुए इस तरह बयान आए हैं आते रहेंगे जब भी सरकार कुछ ना कुछ की साने साथ गलत करेंगे हम तयार बैठे हैं फिर से वही बोर्डर है और वही बात दुरूड है फिर से तयार है हर एक बोर्डरों पे लड़ाई है यह नई चीज प्रदीप नई चीज के मिले और तो जो सब अठक थी अंदोलन में बाइचारा चतिस कोम सभी राज्ये युपी पंजाब हर याना, राज्यस्तान, उत्राखंड ये सब मिले तकरीबन पान सो चार सो साल पहले जो कुणबा था यो कुणबा बोलते हैं अपने देश सी लैंग में वो भी चड़ गया था, वो इकटा हुआ, सबसे बड़ी बात हमें ये मिली, 36 कोम का भाइचारा मिला, ये सबसे देखते जाता हैं, शांति मत तरीक के से बैठके कैसे जीते? ओ साथ छोड़ता नहीं, तो कैसे साथ छोड़ा था उसने, वो मैं ही जानता हूं, पांस दिन तक मैं अपने ओस नहीं समाल पाया था, मजबूती भी दी होगी, मजबूती दी, लेकिन उसकी भी अईवाद थी, कि हम रहे ना रहे, हमारे बच्चे तो याद रखेंगे, आंदोल सिंग के बारे में पढ़ा जा रहा, इतियास, इतियास में लिखा गया, इस पर बच्चे पढ़ाई करा करेंगी, वाई सोनु भाई आगे, आपका तजर्बा के कवापना के देखे, जो दुनिया के इतियास का सबसे बड़ा अंदोलना, सच्चाई और जूट के बीच में एक तरफ गोदी मीडिया था, जो जूट फैलाने में काम कर रहा और एक तरफ सोसल मीडिया था, जो सच्च दिखाने का काम कर रहा था, हम वहाँ किसानों के बीच मैं पूरे एक साल तक किसानों के साथ मेरे अपने काओं के टेंट में किसानों के साथ रहा, वहाँ उनके सा अधे मैं और र zij camakya किसां टतश से मस नहीं कि वांज आए है कि संधोल ने जिस परकार से शाहत दिया इस एक पूरे विश्न में उबर करा दाखं़ेया का्या लेकिन कई ने कहां, लेकिन कहीं ने कहीं अब भी मैं संका जाहिर कर रहा हूं कि हर्याना में कुछ पार्टियों जिनको ये रास नहीं आ रहा है कि तिनों का नुम वापस हो गया है वो पार्टियां आप भी चाहेंगी कि हर्याना में कुछ जैसे पीछे एक जाती के अरशन के नाम पर हर्याना को जलाया गया था अब भी संभावनाई बनाई जा रही है अब भी तरह तरह के हिंदू मुस्लिम जैसे अपवाद को खड़ा किया जा रहा है कुछ पार्टियां चाहती है हर्याना का बाईचार खराब करना लेकिन कुछ जो एसकेम के लीडर थे वो भी अब गल्त रहा की और अपना पद बढ़ा चुके हैं जो किस त्रीकत है कुछ राजनीतिक पार्टि बना के पंजाम में लेक्स लाड़ने की जो त्यारी कर रहे हैं वो कहीं न कहीं गल्त है लेकिन एक चीज यह भी तो हने उनका कहना यह था जब तक इन किसान नाम तो कोया अग्ड़ नहीं होगा तो वह बल्या बागड़ भी कि अपनी राजनीतिक इच्छाओं के चलते गुणाम सिंग चुड़नी को तीन च्यार बार से स्पेंट किया जा चुका है तो उनकी इच्छाएं कहीं ना कहीं पहले से थी अभी स्केम तो प्योर किसानों के लिए बना हुआ था तो यह तो किसान के लिए वो छोड़ दें स्केम या फिर अपना राजनीतिक के रिए पर सुरू करें और मैं यहां एक बात और बताना चाहूंगा हमारे युवां को किसी ना किसी दल के जरिये कि हम हिंदू हैं ये मुसलमान हमारे गिलाप ये खुले में वो नमाज नहीं पढ़ सकते ऐसी ऐसी भावनाएं बढ़का कर हिंदू मुसलिम का और कास्ट वाइज का कुछ न कुछ दंगा रचने की त्यारी अब भी की जा रही है तो मैं हर्याना वासियों को ये कौंगा कि आप ठीका अंदोलना अपने जीता लेकिन अब भी भाईचारा बना के रखिए अपने बच्चों को कलम दीजिए उनको पढ़ने के लिए दीजिए उनको पढ़ाईए उनको अच्छी शिक्षा दीजिए लेकिन उनको इन संक्ठनों से दूर रखिए जो उनका भविस्या नहीं उनकी मौत का समान है बिल्कुल बहुत बहुत दन्यवादे को और भाई हैं आपने साथ नसीब इन भी पूच्छा कराइगे कि आपने भी ग्राउंट प्रफोट देखाई है आमने भी ग्राउंट प्रफोर्ट देखाने की पुरी-पुरी कोशिज करी है उसमें आमने सीखने को एक ही चीज़ इस सब पहला तो अपना वाईचारा जुड़िया और वह वह भाईचारा यह एक एक इखठा हो तो माले अपने अरियाना में के बात थी कि गए हूँ आला करके ना आएगे यो जिन्दिगी का सबत है लंबा जो आमने देख्या है लंबा अंदोलन रहा है यो और ये तो साइद आने वाड़ी पीड़ी भी अपनी याद रखेंगी कि यो कितना बड़ा अंदोलन तार कितने शानत तरिक्यत यो आंदोलन होया है और काफी जो है आप जैसे बाईयान ने उड़े भोत सहयोग करया है तो और जैसे कुछ बाईय मैं तो कहुँगा कि जो बाई सही दोए हैं उनकी किसे भी प्रकारत है गोर्मेंट मदद करे उनने एक-एक सरकारी नोगरी दे और उनकी म उनकी मदद चाहूं मैं तो बिल्कुल बहुत बहुत निवाद क्यों कि एर यानम पहली जो बोड़ी आई थी अजे मोर गाउं बरोद्दा की आई थी यानि बरोद्दा बिटाना जो बरोद्दा अलखाम पड़ा है बरोद्दा है गाम में और बाई ओड़ाय बलराज कुंड करो हिन की मदद करो बाई पार्टियां इनको ये बाई चारा को खराब करने की फिर से कोसिस करेंगी इसलिए मेरा पूरे हरियाना से विनारम निवेतन है कि जाती पाती और धरम के जंजट में ना पड़ें आपने बच्चों को सिक्षा दें और आप सुम्हें बाई चारा बना के रखें देन्यावा है उसकी जैसे गरवाली है वो पड़ी लिखी है ग्रेजवेशन है सरकार से अपील करते हैं नोकरी दो उनको और ज्यादा है ज्यादा उनकी मदद अपने भाईचारे को भी करना चाहिए बाई जिसका जैसा पर होता है जार का है दो जार का उनकी मदद करो क्योंकि वह कैसे पलेगा तो मैं और भाई यो सभी आपके चैनल के माद अपील करूंगा कि भाई ओ मेरे गाउं का लड़का था अगर कोई मदद करना चाहिए बाई मेरे से संपर्क कर लेगा मदद कराऊंगा मेरा नंबर दे देना सोनु भाई आपके पास है तो मदद करना भाई उनक करना थे रहें भाई तन्यवाद भाई